हेलो फ्रेंड, आपके अपने चैनल standardfoodsita में आप सभी का स्वागत है। तो हम आप लोगों के साथ जो शेयर करेंगे बहुत ही टेस्टी और अमेजिंग रेसिपी है, नमक पारे की रेसिपी, जो कि बनाने में बहुत ही सिंपल तरीके से बनकर तैयार हो जाते हैं, बिल्कुल बाजार जैसे। कोई भी डिफरेंस नहीं रहता है इसमें कि आपने घर पर इसको बनाया है कि बाजार से लाए, इतने ज़्यादा मस्त मस्त ये बनकर तैयार हो जाते हैं। देख सकते हैं बिल्कुल खस्ता करारे, चाहे तो महीनों तक इसको स्टोर करके रख सकते हैं, तब भी ये ख़राब नहीं होंगे। जितने तोड़ेंगे उतने ही टूट जाएंगे, बहुत ही अच्छे लगते हैं। आप अपने तरह घर पर मेरी तरह से एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट में बताना बिल्कुल ना भूलिएगा कि हमारी रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी। तो चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। सबसे पहले यहाँ पर हमने मैदा ली है, अपनी फैमिली के अकॉर्डिंग ढाई सौ ग्राम मैदा ली है, उसमें स्वाद अनुसार नमक लिया है और अजवाइन ली है। अजवाइन को क्रश करके डालेंगे तो बहुत ही बढ़िया इसका फ्लेवर आता है। ऐसे ही अच्छे से हमें क्रश कर लेनी है। क्रश करने से क्या होता है, बहुत ही अच्छी अच्छी इसकी खुशबू आती है, इसमें डाल देना है। अब यहाँ पे हमने रिफाइंड ऑयल लिया है, चाहे तो घी भी डाल सकते हैं या और कोई भी तेल खाना पसंद करते हैं वो डाल सकते हैं, पर यहाँ पर रिफाइंड ऑयल से बनाओ तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हो जाती है। अब अच्छे से हमें मोआ लगाना है इसका। जैसे मोया लगाएंगे तो इससे क्या होगा, बहुत ही बढ़िया मोया बनकर हमारी जो क्रिस्पी क्रिस्पी बन जाती है। इसका आटा हमारा परफेक्ट जब तैयार होगा, जब इसको जितना ही मुट्ठी बांधेंगे उतने ही बनकर ये बन जाएंगी और वह आराम से इसको परफेक्ट हमारा आटा तैयार हो जाएगा। आप थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हमें डो तैयार करना, बहुत ही ना ही ढीला डो होना चाहिए ना ही बहुत कड़ा डो होना चाहिए। कड़ा डो हो गया तो क्या होगा, बबल्स वगैरह आ जाते हैं और ज़्यादा ढीला रखेंगे तो बेलने में दिक्कत होगी। तो इस तरीके से हमें डो बनाकर तैयार करना है, मीडियम साइज़ का डो हमें बना लेना है। अब यहाँ पर हमें लोइयाँ बनानी है। लोइयाँ अपने हिसाब से बना सकते हैं, जितनी ये आपके जो बेलने वाला चकला होता है वो जितना बड़ा हो उस, उस साइज़ की आप लोइयाँ बनाकर बेल सकते हैं। यहाँ पर हमने थाली ली है, चकला बढ़िया हमारे पास था नहीं तो इसलिए हमने थाली ली है कोर वाली, उसी पर हमने इसको बेला है। अब आराम से इसको हमें बेल लेना है। बेलना बहुत ईजी है, बिल्कुल इसमें आटा वगैरह नहीं लगता है क्योंकि इतना ढेर सारा इसमें तेल पड़ा था। तो बहुत ही बढ़िया हमारी ये रोटी बनकर तैयार हो गई है। देख सकते हैं इतनी पतली हमें रखनी है। आप पीसेज अपने हिसाब से बनाने नमक पारे, आप जिस पीस के बनाने चाहते हैं जिस साइज़ के उस साइज़ के इसमें कटिंग कर सकते हैं। इस तरीके से हमें कटिंग कर लेना है, सारी कटिंग अपने हिसाब से कर लेनी है। अब बहुत ही टेस्टी लगते हैं और बनाना बिल्कुल सिंपल है, बिल्कुल बाज़ार जैसे जब बनकर घर पर ही तैयार हो जाते हैं तो बाज़ार से क्यों लाना। इस तरीके से आप अपने घर पर नमक पारे तैयार कर सकते हैं। अब इनको एक पांजा हटा देना है, बिल्कुल नीचे लगते भी नहीं, बहुत आसानी से ये बनकर तैयार भी हो जाते हैं। इस तरीके से हमें सारे नमक पारे को तैयार कर लेना है।
अब नमक पारे सारे हमारे बनकर तैयार हो चुके हैं। अब यहाँ पर हमने एक कढ़ाई ली है, कढ़ाई में रिफाइंड ऑयल लिया, चाहे तो घी भी ले सकते हैं, पर रिफाइंड ऑयल से हमने यहाँ पर बनाकर तैयार किया। पहले एक डालेंगे, उसके बाद अच्छे से ये ऊपर तक आ जाएंगे तो जान सकते हैं परफेक्ट हमारा तेल तैयार हो चुका है। अच्छे से गर्म होने के बाद इसी में हमें सेमी को डाल देना है। इसको सेमी भी कहा जाता है, नमक पारे भी कहा जाता है। आप चाहें तो अपने हिसाब से कलर इसके रख सकते हैं, पर यहाँ पर हमने हल्का गोल्डन कलर ही रखा है। अब इस तरीके से हमें सारे नमक पारे बनाकर तैयार कर लेने हैं। दोबारा से दिखाएँगे, इस तरीके से हमें दोबारा से भी फ्राई कर लेना है। फ्राई अपने हिसाब से भी कर सकते हैं, गोल्डन या बहुत ही ज़्यादा कुछ लोग डार्क खाते हैं तो पसंद कलर अपनी पसंद से बना सकते हैं। देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया नमक पारे हमारे बनकर तैयार हो चुके हैं। एक प्लेट में हमने इसको गार्निश किया है और बहुत ही कुरकुरे, जितने तोड़ो उतने ही टूट जाएंगे, बिल्कुल बाजार जैसे। अगर ये नमक पारे की रेसिपी आप लोगों को थोड़ी पसंद आई तो लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के बाय बाय। और अपना अपना सभी लोग ख्याल रखना। होली, हैप्पी होली।